यस, हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Welcome to Law Prep Judiciary. So कैसी चल रही है आप सबकी तैयारी एमपी की? आई होप आपकी तैयारी और रिवीजन बहुत अच्छे से चल रहा है। तो इसी के कंटिन्यूएशन में आज अपन करेंगे MCQs, जो Case Law based MCQs होंगे। और रिसेंटली आपने आज और कल भी करण सर की और सूर्या सर की क्लासेस अटेंड की होगी, उससे भी आप अच्छे से प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो आज भी अपन यहाँ पर बेसिकली MCQ सॉल्व करेंगे जो Case Law based MCQs रहने वाले हैं। ओके, चलो तो अपन अपना सेशन स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। आज अपन ऑलमोस्ट सेवेंटी सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस करेंगे, तो आपको सेशन के एंड तक बने रहना है और इन सारे क्वेश्चंस को आपको नोट डाउन करते चलना है। ठीक है, आपको साथ में आंसर्स भी देने हैं और सारी चीज़ों को ऑब्जर्व भी करना है। ठीक है, यस, गुड इवनिंग ऐश्वर्या। चलो तो अपन अपना सेशन स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। आज का क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है, carry forward rule was held to be ultra vires in the case of honourable high court, honourable supreme court का कौन सा केस है? Yes, good evening everyone. Yes, question number first का आंसर। यस, जल्दी जल्दी आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देते रहना है। यस, क्वेश्चन नंबर वन का आंसर, कमेंट फास्ट, कमेंट्स देते चलना है आपको। यस, टू का आंसर ए। ठीक है, Devadasan versus union of India का केस था ऑनरेबल हाई सुप्रीम कोर्ट का, जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने कैरी फॉरवर्ड रूल को अनकॉन्स्टिट्यूशनल बताया था, राइट। चलो आगे करते हैं question number two. After which one of the following Supreme Court decisions was the special provision for socially and educationally backward classes introduced by an amendment of the Constitution of India? Yes, question number two का आंसर। यस, जल्दी जल्दी कमेंट्स देते चलें आप लोग। और मैं आपको बता देता हूं कि ये क्वेश्चंस आज अपन कर रहे हैं, ये मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस है जो आपके एमपी के एग्जाम में पूछे जाने के पूरे चांसेस रहने वाले हैं। ओके, तो आपने अभी तक इस सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक दिस सेशन, और अभी तक शेयर नहीं किया है तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर लो ताकि वो सब भी आकर इन क्वेश्चंस को अटेंड कर सके। ठीक है, यस, अब इसका आंसर टू का आंसर आ गया है सी। यस, ऐश्वर्या का आंसर एकदम सही है, state of Madras versus Champakam Dorairajan. इसके बाद में ही आर्टिकल 15 क्लॉज 4 ऐड किया गया था, ठीक है, फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से, राइट। ये चीज अपन देखते हैं। चलो आगे करते हैं question number three. The law declared by the Supreme Court of India is binding on all courts within the territory of India, but the Supreme Court is not bound by its own decisions was decided by the Supreme Court. Supreme Court के कौन से वाद के अंदर ये चीज डिसाइड हुई थी? यस, क्वेश्चन नंबर थ्री।
Yes, simple question. Yes, question number 3 का आंसर डी। यस, बिल्कुल D is the correct answer. D is the correct answer. Bengal Immunity Company Limited versus Union of versus State of Bihar, right. चलो आगे करते हैं question number 4। The case of State of Bihar versus Kameshwar Singh is related to which of the following. देखो आज अपन क्वेश्चंस आपके लिए हिंदी में भी आए हैं तो आपको इसको आंसर देते चलना है, ठीक है। तो जिन बच्चों के हिंदी मीडियम स्टूडेंट है तो वो यहाँ से क्वेश्चन को पढ़कर इसका आंसर दे सकते हैं, राइट। चलो अब आप फटाफट आंसर देते जाओ। आज का अपन सेशन थोड़ा स्पीड में रखेंगे, सारे क्वेश्चन जल्दी जल्दी करेंगे क्योंकि आपका एग्जाम फोर्टीन्थ को ही है, संडे को एग्जाम होने वाला है, तो अपन इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे और सिर्फ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, राइट। चलो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर, 4 का डी। यस बिल्कुल, 4 का answer is D, doctrine of colourable legislation से ये बेसिकली आपका केस रिलेटेड है। नेक्स्ट करते हैं question number 5। In which one of the following cases Supreme Court held that states do not enjoy sovereignty under the Indian Constitution as it does not provide for a federal character in the strict sense? Yes. Question number 5. 5 का answer is B, State of West Bengal versus Union of India. Okay, right. चलो नेक्स्ट करते हैं question number 6। In the case of Golaknath versus State of Punjab, it was remarked that our preamble contains in the nutshell its ideals and inspirations. Who was the judge? कौन थे जज इस पर्टिकुलर केस के अंदर, Golaknath versus State of Punjab के अंदर, जहां पर यह बोला गया था कि जो प्रस्तावना में संक्षेप में इसके आदर्श और प्रेरणाएं शामिल है, ये कौन से जज ने आपके यहाँ पर ये चीज़ बताई थी? यस, अपन रिसेंट Case Laws के भी MCQs डिस्कस कर लेंगे। ओके, यस, क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर सी। यस बिल्कुल, क्वेश्चन नंबर 6 का answer is C, justice Subba Rao, right. चलो नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 7। जो क्लॉज 4 है आर्टिकल 13 का, उसमें which was inserted by twenty fourth amendment act 1971, उसमें बता रखा है कि constitutional amendment act passed according to 368 of the Indian constitution is a law within the meaning of article 13 and would accordingly be void if it contravenes a fundamental right. ये अमेंडमेंट कौन से जजमेंट के अंदर वॉइड डिक्लेयर किया गया था by the honourable Supreme Court? Yes, good evening Paridhi. Yes, इसका आंसर क्वेश्चन नंबर 7।
क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर क्या रहेगा? आंसर क्वेश्चन नंबर सेवन्थ का, यस बिल्कुल कीर्ति का आंसर एकदम सही है, C is the correct answer. Minerva Mills versus Union of India का केस था। ओके, मिनर्वा मिल्स का केस था जिसके इसके अंदर ये आर्टिकल थर्टीन क्लॉज फोर को वॉइड बताया गया था। ठीक है, आगे करते हैं अपन। In which one of the following cases the Supreme Court has declared Article 15 clause 5 as as constitutional? कौन से जजमेंट के अंदर बोला गया था? Yes yes, good evening Trisha. Yes, फटाफट आप आंसर देते जाएँ। आज अपन ऑलमोस्ट 75 से 80 क्वेश्चंस करेंगे, राइट? तो आपको सेशन के एंड तक बने रहना है। बने रहोगे साथ में? साथ में आप बने रहोगे ना आज? Just write yes in the chat box. Yes, चलो क्वेश्चन नंबर एट। आज अपन अच्छे अच्छे क्वेश्चंस यहाँ सॉल्व कर रहे हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाने के पूरे चांसेस है, राइट? तो क्वेश्चन नंबर एट का answer B, yes B is the correct answer. Ashok Kumar Thakur versus Union of India का जजमेंट था, राइट? चलो नेक्स्ट करते हैं question number nine. In which of the following cases Supreme Court held that strike by lawyers is illegal and unethical and it infringes fundamental rights of the litigants for speedy trial? Yes yes, चलो ठीक है, वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, जल्दी जल्दी कमेंट्स करते रहो आप चैट बॉक्स के अंदर। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का आंसर। और अभी तक आपने सेशन को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक दिस सेशन, ठीक है, और शेयर भी कर लो अपने फ्रेंड्स के साथ में फटाफट, ताकि वो सभी आ जाए और इन सारे क्वेश्चंस को अपन यहाँ साथ में डिस्कस करते हैं। यस, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का A is the correct answer. Very good, very good. B L Wadhra versus versus NCT of Delhi, right? चलो वेरी गुड। नेक्स्ट करते हैं question number ten. In which of the following cases the Supreme Court has elaborately issued the guidelines on child labour under article 23 of constitution? Yes, good evening Nitasha. Question number tenth का आंसर, यस, क्वेश्चन नंबर टेंथ का सी, यस सब, yes D is the correct answer, both A and B.
ठीक है, बोथ ए एंड बी इसका करेक्ट आंसर है, राइट। चलो नेक्स्ट करते हैं question number 11। In which of the following case Supreme Court held that while guaranteeing the fundamental right to the freedom of religion, explanation 2 of Article 25 to be made it clear that reference to Hindu shall be construed as including a reference to persons professing the Sikh, Jain or Buddhist religion, and the reference to Hindi religious, Hindu religious institutions shall be construed accordingly. ये कौन से जजमेंट के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने कहा था? यस, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप मार्क कर लेना। अगर आपको आंसर नहीं पता है तो इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं ताकि आप इसको नोट डाउन कर लें। यस, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ। यार क्वेश्चन नंबर भी लिखो आप आगे, है ना, वरना मेरे को पता नहीं चलेगा आप कौन से क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं, right. Yes, question number 11, question number 11, yes, तुक्का ही मार लो, देखते हैं किसका सही होता है। यस, तो इलेवेंथ का आंसर इज बी, ठीक है, ए आंसर नहीं होगा, शास्त्री यज्ञ वर्सेस मूलदास प्रभुदास वैश्य, ठीक है, सो इसका B is the correct answer. Next करते हैं question number 12। In which case Supreme Court has held that fundamental duties must be used as a tool to control the state action drifting from constitutional values. Yes, ये कौन से केस के अंदर का था? अच्छा, फंडामेंटल ड्यूटीज का कौन सा चैप्टर है और कौन से पार्ट के अंदर दे रखा है? यस, कौन से पार्ट में दे रखा है, कौन सा आर्टिकल है? यस, ये सारी चीज़ें भी आप बताते जाओ। इससे क्या है अपना, ये तो मैंने आपके लिए लिख ही लिया, चलो पार्ट बता दो आप, आर्टिकल तो मैंने लिख दिया। यस, कौन से पार्ट में? यस, इसका आंसर ट्वेल्थ का, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ट्वेल्थ का, यस पार्ट 4 है, इसका करेक्ट आंसर इज डी, ठीक है, AIIMS student union versus AIIMS का इसका करेक्ट आंसर आपका रहने वाला है, राइट। आगे करते हैं अपन, राइट, चलो very good, article 51 A. Next question number 13, Keshav Singh case is related to which of the following? Freedom of press, press की स्वतंत्रता से रिलेटेड था, जीवन और व्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार, संसदीय विशेषाधिकार और राष्ट्रपति शासन। यस, केशव सिंह का केस कौन से र-, मामले से रिलेटेड था? यस, क्वेश्चन नंबर 13, यस, 12 का आंसर इज डी।
क्वेश्चन नंबर 13। अच्छा कल देखो, कल है 11 जनवरी, राइट। कल अपन करेंगे बेसिकली मिक्स्ड क्वेश्चंस, ठीक है, मिक्स्ड क्वेश्चंस होंगे और सेक्शन बेस्ड अपन क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो यही टाइम आपको आना है 4 बजे लाइव, अपन YouTube live, Law Prep Judiciary के चैनल पर यहाँ पर लाइव क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। सेक्शन बेस्ड स्पेसिफिकली सेक्शंस रहने वाले हैं, क्वेश्चंस रहने वाले हैं, तो उसको आपको यहाँ पर अपन सॉल्व करेंगे। और 12 तारीख को, 12 जनवरी को अपन यहाँ पर एक मॉक टेस्ट सॉल्व करने वाले हैं, राइट। मॉक टेस्ट जो आपके एमपी के लेटेस्ट सिलेबस के पैटर्न के ऊपर बेस्ड रहेगा, ओके। तो आप लोग आओगे कल और परसों, ठीक है। 12 जनवरी को सेम टाइम रहेगा, 4 बजे अपन यहाँ पर मॉक टेस्ट सॉल्व करेंगे, ओके। एकदम 150 क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, 150 क्वेश्चन होंगे जो लेटेस्ट आपके सिलेबस के ऊपर बेस्ड रहने वाला है एमपी के, ठीक है, क्लियर। यस, क्वेश्चन नंबर 13 का आंसर, 13 का बिल्कुल C is the correct answer है ना। पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस से ये आपका केस रिलेटेड है, ओके। चलो नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 14। In which of the following judgments it was held that according to article 226 courts are flooded with large number of PIL, so it is desirable for courts to filter out frivolous petitions and dismiss them with cost. Yes, कौन से जजमेंट में कहा था? Deepak Sharma versus Vinita Sharma, Dharampal versus state of UP, Holy Cow Pictures Private Limited versus Premchandra और MC Mehta versus Union of India. Yes, okay, चलो क्वेश्चन नंबर 14, फोर्टीन्थ का आंसर बी नहीं है यहाँ पर, सी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। Holy Cow Pictures Private Limited versus Premchandra, ठीक है, C is the correct answer, right. इसको आप नोट डाउन कर लें, यहाँ पर सी आंसर है इसका। नेक्स्ट करते हैं अपन, जस्टिस मुखर्जी चीफ जस्टिस जो थे, speaking for the court stated that though the executive power is vested in the president, the president is only a formal और constitutional head of the executive. The real power is vested in the council of ministers on whose aid and advice the president acts in the exercise of his functions. ये कौन से केस के अंदर बताया गया था? यस, क्वेश्चन नंबर 15, फिफ्टींथ का आंसर इज बी, ठीक है, Ram Jawaya Kapoor versus state of Punjab का, राइट। नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 16, in which of the following cases the notification of fourth March 2014 regarding Jat reservation was set aside? Yes यार जल्दी जल्दी कमेंट्स करें, आपके आज कमेंट्स बहुत धीरे धीरे आ रहे हैं। Yes, what happened? Question number 16 का आंसर, तो 16 का answer is A, Ram Singh versus Union of India, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं अपन आगे question number 17, The confirmation of an additional judge of a high court as permanent judge of that court on the recommendations of the Chief Justice of India without consultation with the collegium was held valid by the Supreme Court in which of the following cases? Yes. Yes, कौन से जजमेंट में कहा था? बिल्कुल 16th का आंसर इज ए। 17th का answer yes, B is the correct answer, Shanti Bhushan versus Union of India, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं question number 18, in which of the following cases Supreme Court has held that a married daughter with independent sufficient means of her own is liable to maintain her father or mother under section 125 of CRPC? Yes, कौन से जजमेंट के अंदर कहा था? यस, सीआरपीसी के सेक्शन 125 के अंदर अपन देखते हैं मेंटेनेंस के रिगार्डिंग प्रोविजंस दे रखे हैं, राइट। तो कौन सा जजमेंट था सुप्रीम कोर्ट का जहां पर एक मैरिड डॉटर भी लायबल हो सकती है या उसके ऊपर भी लायबिलिटी इंपोज की जा सकती है with respect to grant of maintenance to their parents, right. Yes, कौन सा जजमेंट है? एटीन्थ का बी, वेरी गुड, है ना, Vijay Manohar Arbat versus Kashirao Rajaram Sawai, B is the correct answer. Next करते हैं क्वेश्चन नंबर 19, in which of the following cases section 144, 144 किस बारे में बात करता है? सीआरपीसी का, उसको कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड बताया गया था सुप्रीम कोर्ट द्वारा। Madhu Limaye versus SDM, Nanak Chand versus Chandrakishore, superintendent of central prison versus Ram Manohar Lohia और Mithilesh Kumar versus Bindwasini. Yes yes, जल्दी जल्दी, आज आपके कमेंट्स बहुत धीरे धीरे आ रहे हैं। यस, क्वेश्चन नंबर 19, फास्ट फास्ट, कौन देगा सबसे पहले आंसर? आपको एग्जाम में भी इतना ही टाइम मिलेगा, ऑलमोस्ट 20 से 25 सेकंड्स एक पर्टिकुलर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, राइट। वेरी गुड, सचिन का आंसर आ गया है नाइनटीन्थ का A, Madhu Limaye versus SDM Mangar. Next करते हैं क्वेश्चन नंबर 20, सेक्शन 156 3 और 202 के बीच में डिफरेंस बताया था ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने, वो कौन सा जजमेंट है? Yes, Devarapalli Reddy versus V Narayan Reddy, Nagavva versus Veeramma, Kewal Krishna versus Suraj Bhan और D S S S Khanna versus chief secretary. Yes yes बिल्कुल, अदिति ऐश्वर्या का आंसर आ गया है, वरुणा का आ गया है, सचिन का आ गया है, अनिकेत तिवारी का भी आ गया है। यस बिल्कुल, इसका आंसर बताओ आप क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का। Question number twenty, A, very good, Sachin का आंसर एकदम पहले आ गया है, सही आंसर आया है, A is the correct answer. Next करते हैं twenty one, in which case did a five जज constitution bench of Supreme Court considered the scope of section 319 CrPC? ठीक है, अच्छा सेक्शन 319 किस बारे में बात करता है आप वो बता दें कमेंट बॉक्स के अंदर। What does 319 talks about और कौन सा जजमेंट है? यस, क्वेश्चन नंबर 21, जल्दी जल्दी कमेंट्स करने हैं आपको आज। और जो लोग भी अभी अभी इन्होंने जिन्होंने लाइव ज्वाइन किया है, आप लोग यहीं से इन सारे क्वेश्चंस को आंसर करते रहो, बाकी के क्वेश्चंस आप बाद में रिकॉर्डिंग के बाद में देख लेना। यस ठीक है, यस इसका क्या होगा 21 का? यस वेरी गुड, 21 का A is the correct answer, Hardeep Singh versus state of Punjab, very good. ठीक है, ये क्वेश्चन भी काफ़ी एग्जाम्स में पूछा गया है, रिपीटेडली क्वेश्चंस पूछा जाता है, तो इस क्वेश्चन को आपको मार्क कर लेना चाहिए, राइट। आगे करते हैं question number 22, high court can not directly entertain the bail application of POTA accused person without it refusal by special court. ये कौन से सुप्रीम कोर्ट के वाद के अंदर ये चीज़ बताई गई थी, राइट। 22, यस, पोटा की फुल फॉर्म क्या है? What is the full form of POTA? Yes, ये पोटा एक्ट वाली की बात हो रही है, राइट। यस, इस पोटा की फुल फॉर्म क्या है? और 22 का आंसर, यस 22 का बी, वेरी गुड, सचिन का आंसर आ गया, state of Gujarat versus Salim भाई Abdul Gafoor Sheikh, B is the correct answer. Next करते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 23। यस, आप लोग इस बेसिकली लाइव सेशन को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लो ताकि वो सभी इन सारे अच्छे क्वेश्चंस को अपने साथ डिस्कस कर ले, राइट। ये मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस है जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है।
यस, कौन से केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने ये बताया था कि right of a victim to file an appeal under the proviso to 372 of CrPC is available against orders of acquittal rendered after 31 दिसंबर 2009। यस, और ऐसे राइट को एक्सरसाइज करने के लिए आपको कोर्ट की परमिशन भी नहीं चाहिए, राइट। यस, बिल्कुल, prevention of terrorist act, very good. Question number 23, 23 का आंसर, यस फास्ट, 23 का B, very good, Mallikarjun Kodagli versus state of Karnataka, B is the correct answer. Next करते हैं question number 24, decision of the Supreme Court in the case of Kusum Ingots and Alloys Limited versus Union of India, ये किससे रिलेटेड है? Right, principle of res judicata से, territorial jurisdiction and forum convention, ठीक है, स्कोप ऑफ जुडिशियल रिव्यू और power of writ court in matters relating to contractual disputes. अच्छा, ये कौन, ये केस कौन से एक्ट से रिलेटेड है? विच एक्ट, कौन से एक्ट से रिलेटेड है? यस, क्वेश्चन नंबर 24 कौन से एक्ट से रिलेटेड है? 24 का यस 319 एडिशनल अक्यूज्ड को बुलाने के लिए अपन यूज करते हैं। यस, 24 का भाग्यश्री बता रही है डी। यस, करेक्ट आंसर क्या होगा? कीर्ति सेइंग ए। यस, तो यहाँ पर correct answer is B. Okay, यहाँ पर करेक्ट आंसर आपका रहेगा B. B is the correct answer. Territorial jurisdiction है ना, एनआई एक्ट से रिलेटेड है ये केस, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड है, राइट। तो B is the correct answer, B is the correct answer, right. Next करते हैं अपन question number 25, in which of the following cases Supreme Court has upheld the validity of section 51 of CPC. Section 51 किस बारे में बात करता है? किस बारे में सेक्शन 51 बात करता है? यस, 25 का answer, question number 25, yes, NI act से रिलेटेड है, राइट। 51 किस बारे में बात करता है और इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है। यस, फास्ट, जल्दी, कौन कमेंट्स कर रहा है सबसे पहले? डी, वेरी गुड, है ना, D is the correct answer, very good, ठीक है। चलो, Jolly Varghese versus Bank of Cochin का सुप्रीम कोर्ट का केस है, राइट। नेक्स्ट करते हैं 26, Morgan Stanley mutual fund versus Kartik Das का केस किस पॉइंट से रिलेटेड है? Yes yes, modes of execution के बारे में बात करता है 51, वेरी गुड। यस, 26 का आंसर, Question number 26, C is the correct answer. Interim injunction से रिलेटेड है, राइट। सी यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा। ओके, चलो नेक्स्ट करते हैं question number 27। Even after ex parte proceeding, this is ex parte proceedings, the defendant can take part in further proceedings of the suit, है ना। एक्स पार्टे प्रोसीडिंग्स होने के बाद में भी आपका डिफेंडेंट पार्टिसिपेट कर सकता है in the further proceedings of the suit. ये principle honourable supreme supreme court ने कौन से केस के अंदर बताया था, आपको ये बताना है। यस, 27, क्वेश्चन नंबर 27 का answer. Yes, I want the correct answer. इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Question number 27, D, very good, है ना, D is the correct answer. Arjun Singh versus Mohinder Kumar, very good. ठीक है, प्रिंसी का आंसर आ गया है, D is the correct answer. Next करते हैं क्वेश्चन नंबर 28, पलविंदर कौर का केस इसमें से किस चीज से रिलेटेड है, राइट। अपन ने पलविंदर कौर वाला पिछली क्लास में भी किया था, ये क्वेश्चन बार बार रिपीटेडली पूछा जाता है, तो इसका आंसर क्या होगा, किससे रिलेटेड है? Confession, dying declaration, relevancy of judgement और entries in the books of account. Yes, question number 28, question number 28 का आंसर 28 का ए, बिल्कुल सचिन का आंसर आ गया है 28 का ए, कन्फेशन से रिलेटेड है, राइट। कन्फेशन को हिंदी में क्या बोलते हैं? संस्कृति, राइट। चलो नेक्स्ट करते हैं question number 29। Yes, received from an accused who is in police custody leads to the discovery about arms, clothes, ornaments, corpus which are related with the offence are relevant under section 27। ठीक है, जो भी चीजें अक्यूज से रिसीव होती है डिस्कवरी के बाद में, जैसे आर्म्स हो गए, क्लोथ्स हो गए, ऑर्नामेंट्स वगैरह हो गए, वो बेसिकली रेलेवेंट होता है सेक्शन 27 of the Indian Evidence Act. ये चीज कौन से केस के अंदर या इस प्रिंसिपल को कौन से केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने एक्सप्लेन किया था या क्लैरिफाई किया था? Yes, question number 29, question number 29 का ए, वेरी गुड, बिल्कुल A is the correct answer. Pulkori Kotiah versus emperor का जजमेंट है। नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 30, मोरी बीबी वर्सेस धर्मोदास घोष, राइट। ये अपन इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के अब यहाँ से क्वेश्चन डिस्कस करेंगे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के। अब मोरी बीबी वर्सेस धर्मोदास घोष का जो मामला आया था उसके अंदर क्या-क्या पॉइंट्स यहाँ पर बताए गए थे। Is the decision of Supreme Court regarding extraordinary contract, क्या ये सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड जजमेंट था? Second, has laid down that in India a minor's contract is void ab initio, has laid down that a minor's contract becomes valid when he attains majority. Yes, इन तीनों स्टेटमेंट से कौन सा स्टेटमेंट एकदम करेक्ट है आपको ये बताना है। क्या ये सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन था? यस, Yes, question number 30, question number 30 का आंसर, कौन सा स्टेटमेंट इनमें से सही है आपको ये बताना है। कौन कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा स्टेटमेंट सही है। प्रिंसी इज गिविंग 30 का सी, मतलब ये फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, आप यूँ कह रहे हो फर्स्ट और सेकंड दोनों ही सही है। यस, करेक्ट आंसर 30 का करेक्ट आंसर कौन देगा? बिल्कुल सचिन का आंसर आ गया है, स्वीटी का आंसर आ गया है। D is the correct answer, only the second statement is correct, सिर्फ सेकंड स्टेटमेंट ही करेक्ट है। सुप्रीम कोर्ट का थोड़ी डिसीजन है ये, ये तो प्रिवी काउंसिल का जजमेंट है, राइट। तो फर्स्ट स्टेटमेंट गलत हो गया और थर्ड भी गलत है, सिर्फ सेकंड ही सही है। So B is the correct answer, right. Next करते हैं क्वेश्चन नंबर 31, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। आपको इन दोनों स्टेटमेंट्स को पढ़कर बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही रहने वाला है। यस यस बिल्कुल प्रीवी काउंसिल का डिसीजन था। क्वेश्चन नंबर 31 का आंसर आपको बताना है। भगवान दास वाला जो केस है, it was laid down that section 4 does not imply that the contract is made qua the proposer at one place and qua the acceptor at another place, right? और दूसरा है communication of acceptance should be from a person who has the authority to accept and <coughs> information received from an unauthorized person is ineffective. Question number 31. Yes, yes, 31 का आंसर, 31 का आंसर इज ए, ठीक है, फर्स्ट ओनली, यही स्टेटमेंट सिर्फ करेक्ट है, ठीक है, यही स्टेटमेंट सिर्फ आपका करेक्ट है, राइट। ये स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। क्यों करेक्ट नहीं है? क्योंकि अगर कोई भी एक्सेप्टेंस दे रहा है तो अनऑथराइज्ड पर्सन से मिली हुई एक्सेप्टेंस वो सही नहीं मानी जाती, राइट। नेक्स्ट करते हैं 32, राइट। नेक्स्ट करते हैं the case of Horster versus de la Tour deals with, कौन से ये जो केस है कौन से मामले से रिलेटेड है? Contract, doctrine of promissory estoppel, anticipatory breach of contract और quantum meruit. Yes, question number 31 किससे रिलेटेड है? 32 का C, very good, anticipatory breach of contract, right. Section 39 में अपन पढ़ते हैं, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के सेक्शन 39 में अपन ये डॉक्ट्रिन पढ़ते हैं, राइट। नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 33, the principle of assessment of damages for breach is given in, कौन से केस के अंदर दे रखा है? Hadley versus Baxendale, Scarfe versus Jordine, King versus Hoare और Hyde versus Wrench. Yes, simple question, very simple, काफी रिपीट होता है ये क्वेश्चन भी।
क्वेश्चन नंबर 33 का answer, yes 33, fast fast, A is the correct answer, बिल्कुल ए यहाँ पर सही आंसर रहेगा, हेडले वर्सेस बैक्सेंडेल, राइट। चलो नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 34, which of the following cases is related to cross offer, right. Cross offer से रिलेटेड कौन सा इसमें से जजमेंट है? Adam versus Lindsell, Tinn versus Hoffman, household fire and accident insurance company versus Grant और Dunlop versus Higgins. Yes, question number 34 का answer A. Question number 34, yes fast fast, B, very good है ना, Tinn versus Hoffman and company, very good. चलो नेक्स्ट, जल्दी जल्दी कौन आंसर देता है सबसे पहले आपको ये बताना है। Which of the following is not correctly matched, इसमें से कौन सा करेक्टली मैच्ड नहीं है आपको ये बताना है। कोअर्जन से रिलेटेड है चिक्का मम्मी राजू वाला केस, लिक्विडेटेड डैमेजेस से रिलेटेड है डनलॉप वाला केस, इम्पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस से रिलेटेड है Alopi Prasad and sons versus Union of India वाला केस, और पब्लिक पॉलिसी से रिलेटेड है हेडले वर्सेस बैक्सेंडेल का केस। यस, कौन सा यहाँ पर इनकरेक्टली मैच्ड है, नॉट करेक्टली आपको बताना है। 35, क्वेश्चन नंबर 35, क्वेश्चन नंबर 35, yes D, very good. Tushar का आंसर आ गया है, बिल्कुल सही, सबसे पहले तुषार का आंसर आया है, D is the correct answer. Okay, D is the correct answer. Public policy से रिलेटेड नहीं है हेडले वाला केस, राइट। नेक्स्ट करते हैं 36, a valuable consideration in the sense of the law may consist either in some right or interest or benefit accruing to one party on some forbearance, detriment, loss, responsibility given, suffered or undertaken by the other is well explained in which case? Yes, कौन से केस के अंदर बताया था? Yes, question number 36, question number 36, which case?
डी बता रहे हैं सब, यहाँ पर ए करेक्ट आंसर रहेगा। Okay, A is the correct answer. बिल्कुल सचिन का, ऐश्वर्या का आ गया है, A is the correct answer, Curie versus Mirza वाला केस। ओके, नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 37। In the case of McGrorer versus McGrorer, the wife withdrew her complaints as the husband entered into an agreement with her on the condition that if she withdrew her complaints and refrained from pledging his credit, he will pay her an allowance. Yes, ये जो मामला है ये किससे रिलेटेड था? ये एक सोशल एग्रीमेंट है इसलिए बाइंडिंग नहीं है, ये एक फैमिली एग्रीमेंट है इसलिए बाइंडिंग, ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, ये agreement is based on love and affection and is binding, और the parties had the intention to have a binding contract between them. Yes, question number 37. 37, yes, तो आज के क्वेश्चंस का लेवल कैसा है आप ये बता दो एक बार। यस, आज के क्वेश्चंस का लेवल कैसा है और अभी तक अपन ने ऑलमोस्ट 37 क्वेश्चंस कर लिए हैं, अभी तक आपके कितने सही हुए हैं आप वो भी एक बार कमेंट बॉक्स में मेरे को बता सकते हैं। ठीक है, अभी तक आपके टोटल राइट क्वेश्चंस कितने हुए हैं, सही कितने हुए हैं? यस, मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ। तुषार का आंसर आ गया है बिल्कुल 37 का D is the correct answer, D यहाँ पर एकदम करेक्ट आंसर है। ओके, 37 का आंसर इज डी। नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 38, Jyotindra Bhattacharjee versus Mrs Sona Balan, it was held that, क्या बताया था इस केस के अंदर? ठीक है, onus of proving soundness of mind of a person always rests upon a person who alleges such state of mind of another person, right? Second, the onus of proving unsoundness of mind of a person always rests upon a person who alleges such state of mind of another person. Third, the onus of proving unsoundness of mind rests upon person of unsound mind. और इसके बाद the onus of proving unsoundness of mind is on the judge deciding the case involving person of unsound mind. Yes, question number 38, 38 का करेक्ट आंसर।
यस, 38 का बी, वेरी गुड, बड़े भैया का आंसर आ गया है, B is the correct answer. Next करते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 39। ठीक है, कंसीडरेशन की यहाँ पर डेफिनेशन बता रखी है, तो आपको बताना है कि कंसीडरेशन की जो डेफिनेशन बताई थी ये कौन से जजमेंट के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर बताई थी, राइट। 39 का consideration means a reasonable, equivalent और other valuable benefit passed on by the transferor to the transferee. Similarly, when the word consideration was qualified by the word adequate, it makes the consideration stronger so as to make it sufficient and valuable having regard to the facts, circumstances and necessities of the case. ये प्रिंसिपल कौन से केस के अंदर बताया गया था? Yes, question number 39। Yes, question number 39। Yes, आज के क्वेश्चंस का लेवल कैसा है आपने बताया नहीं। Easy, moderate, tough, very difficult, very easy. Yes, कैसा है? या बाएँ हाथ का खेल वैसा है, कैसा है? यस, 39 का क्वेश्चन नंबर 39। क्वेश्चन नंबर 39 का आंसर बड़े भैया जो है वो गेस कर रहे हैं डी को। अच्छा, moderate to tough, okay, Shweta कह रही है मॉडरेट टू टफ, ठीक है। तो यहाँ पर correct answer is A. Yes, is it visible now? Is it visible now? Am I audible, visible to you? No, the class has not stopped. Class stop नहीं हुई। Yes, are you there? Yes, just write once. Yes, are you? ठीक है, चलो 40 का आंसर, क्वेश्चन नंबर 40। यस, चलो क्वेश्चन नंबर 40 का answer is B, Gherulal Parekh versus Mahadeodas. ठीक है, B is the correct answer. Okay, यस, चलो ठीक है, नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 41। अच्छा ये देखो, एमपी की आप तैयारी कर रहे हो और अगर आप अपनी तैयारी को इवेल्युएट करना चाहते हैं तो आप अभी भी इस टाइम पर भी इस टे-, टेस्ट सीरीज को चेकआउट कर सकते हैं। It will definitely help you a lot. ठीक है, अब 4-5 दिन बचे हैं, 3-4 दिन बचे हैं, इसकी आप तैयारी कर कर, इसको परचेज कर कर आप अपनी तैयारी को इवेल्युएट कर सकते हैं, राइट। तो you can check out this test series. चलो अपन आगे करते हैं। Question number 41, principle of privity of contract was held as not applicable in an action for tort in which of the following cases? Yes, question number 41, क्या केस था, कौन सा केस है? वैसे ही केस अपन टॉर्ट्स के अंदर भी पढ़ते हैं, ये वाले केसेस है ना, स्पेसिफिकली टॉर्ट्स के अंदर पढ़ते हैं। Yes, question number 41 B, yes Jayati Singh B. तो यहाँ पर करेक्ट आंसर इज डी। बिल्कुल बड़े भैया का आंसर आ गया है, तो बड़े भैया का आंसर जो है वो बिल्कुल सही है। D is the correct answer. Ashby versus White का केस है, राइट। चलो नेक्स्ट करते हैं 42। ठीक है, <clears throat> ये आपको हो सकता है थोड़ा सा इसको विजिबल नहीं हो रहा होगा, इसको अभी जूम भी नहीं हो सकता यहाँ पर। ठीक है, चलो मैं आपको बोल देता हूँ, फिर आप इसमें बताना कि इसका करेक्ट मैच क्या है। ठीक है, is the question visible to you? क्या आप पढ़ पा रहे हैं इस क्वेश्चन को? क्या आप पढ़ पा रहे हैं इस क्वेश्चन को? Just let me know. No, actually इस क्वेश्चन के फॉन्ट्स थोड़े से स्मॉल हो गए हैं। चलो मैं आपको बोल देता हूँ। फर्स्ट यहाँ पर लिखा हुआ है दुर्गा प्रसाद वर्सेस बलदेव का केस। अब इसमें से आपको बताना है कौन सा केस या कौन सा स्टेटमेंट इस पर्टिकुलर केस से रिलेटेड है, राइट। नहीं दिख रहा, चलो कोई बात नहीं, इसको अपन क्वेश्चन को स्किप कर लेते हैं, आगे वाले करते हैं, राइट। अब ये तो दिख रहा है आपको, आई गेस ये चीज़ आपको दिख रही है, is it visible? Counter proposal, damages for breach, acceptance by conduct, commercial hardship, ये चार पॉइंट्स बता रखे हैं। इसके रिगार्डिंग आपको बताना है कौन सा पॉइंट किस केस से रिलेटेड है। यस, 43 का ए बी सी डी, ये चार है अपने पास में। अब आपको बताना है किससे, कौन सा इस किससे रिलेटेड है। यस, 43, क्वेश्चन नंबर 43, यस, 41 का, 43 का डी, वेरी गुड, है ना, बिल्कुल डी यहाँ पर करेक्ट आंसर है, ठीक है। डी मतलब ए का 3, ठीक है, ए का 3 मतलब काउंटर प्रपोजल का केस है, हाइड वर्सेस रेंच। बी का यहाँ पर है 1, बी का 1 मतलब डैमेजेस फॉर ब्रीच वाला, जमाल वर्सेस मूला दाऊद, ठीक है। और सी का है यहाँ पर 2, acceptance by conduct Hindustan cooperative insurance society versus Shyam Sundar. और डी का है यहाँ पर गंगा सारन वाला केस जो है वो कॉमर्शियल हार्डशिप से रिलेटेड है, राइट। तो डी का हो गया 4, okay, D is the correct answer. अच्छा, अब एक और आपको अपडेट बता देता हूँ कि करण सर की आज रात को साढ़े दस बजे, रात को साढ़े दस बजे करण सर 1000 क्वेश्चंस का जो सेशन चल रहा है उसको आगे कंटिन्यू करेंगे। इसका बेसिकली पार्ट 2 है, तो आपको इसको ज्वाइन करना है, ठीक है। रात को साढ़े दस बजे करण सर mcqs की आपकी शानदार क्लास लेने वाले हैं, तो इसको आपको ज्वाइन करना है, ओके। इस क्लास को आपको मिस आउट नहीं करना है। रात को आज, है ना, आज रात को साढ़े दस बजे, मतलब 10 जनवरी 2024 को रात को साढ़े दस बजे करण सर पार्ट 2 लेने वाले हैं, जो आपके M C, M P C J के रिगार्डिंग आपके काम की आएगी, ठीक है। Yes, where will the class PDF? Yes, इस क्लास की भी पीडीएफ, इन सारे क्वेश्चंस की भी पीडीएफ आपको Law Prep Judiciary के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, Law Prep Judiciary के टेलीग्राम हैंडल पर, राइट। तो आप इस चैनल को भी फॉलो कर लें ताकि आपको इसके ऊपर भी जो डेली अपडेट्स आते हैं उसको भी आप यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं, राइट। चलो, ये टेलीग्राम हैंडल है, ओके। तो रात को साढ़े दस बजे आपको आना है और उन शानदार क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। चलो आगे करते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 44, मैच द फॉलोइंग, ठीक है। ये भी मैच द फॉलोइंग वाला चीज है। अब आपको बताना है इसमें से कौन सा केस किस पॉइंट के रिगार्डिंग या किस प्रिंसिपल के बारे में बात करता है। यस, ऐश्वर्या बता रहे हैं, kindly it on the next day sir. ये uh, क्या कहना चाह रहे हैं ऐश्वर्या सिंह जी? यस, 44 का B, yes very good, B is the correct answer, है ना। बी यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा। बी मतलब ए का 2, इंटेंशन ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट इससे रिलेटेड है। बी का 1, हेंडरसन वर्सेस स्टीवेंसन, ये यहाँ पर आ जाएगा, हेंडरसन वर्सेस स्टीवेंसन, ठीक है। वीक्स वर्सेस टाइबल मतलब जनरल प्रपोजल। सी का 4, Henderson versus Stevenson reasonable notice, और क्यूरी वर्सेस मीजा वाला डी का 3 हो जाएगा, राइट। तो B is the correct answer, okay.
यस, नेक्स्ट करते हैं 45। With reference to the contract act match list 1 with list 2, और इसको आपको करेक्टली बताना है, ठीक है। Hedley versus Baxendale liquidated damages से रिलेटेड है। Gajanan Moreshwar versus, uh, versus Moreshwar remoteness of damages, ठीक है। Dunlop versus new garage and motor company limited frustration, या Crail versus Henry indemnity. Yes, इसमें भी आपको मैच द फॉलोइंग करनी है। ये एक्चुअली थोड़ा सा ऊपर नीचे हो रखा है, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा 45 का, क्वेश्चन नंबर 45 का करेक्ट आंसर ये देखो, ये है बेसिकली इसका ये दूसरा पार्ट है जो मैं आपको मैच द फॉलोइंग करनी है ना, वो ये है। किससे मैच द फॉलोइंग करोगे आप, है ना। एक तो ये है और ये है इंडेमनिटी वाला। यस, 45 का, तो 45 का यहाँ बी आंसर रहेगा, बी आंसर रहने वाला है आपके, ठीक है। बी कैसे, मतलब ए का 2 हो जाएगा, ए का 2 मतलब हेडले वर्सेस बैक्सेंडेल वाला जो है वो रिलेटेड है रिमोटनेस ऑफ डैमेजेस से, ठीक है। Hedley versus Baxendale remoteness of damages से रिलेटेड है। बी का 4 गजानन वाला जो केस है वो बेसिकली आपके इंडेमनिटी से रिलेटेड हो जाएगा। सी का 1 डनलॉप वाला आपके केस है लिक्विडेटेड डैमेजेस, और डी का 3 क्रेल वाला केस है फ्रस्ट्रेशन से रिलेटेड। ओके, तो B is the correct answer. चलो नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 46। It was held that a chief minister or a minister is in the pay of the government and therefore is a public servant within the meaning of section 21, section 21 of IPC. In the case of कौन से केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने ये चीज़ बताई थी कि जो चीफ मिनिस्टर होते हैं वो एक पब्लिक सर्वेंट की कैटेगरी के अंदर फॉल करते हैं। यस, क्वेश्चन नंबर 46, करुणानिधि, केशवानंद भारती, कल्याण सिंह और जयललिता। यस, बी और सी में तो आपको कंफ्यूजन होगा नहीं, अब दो ही ऑप्शंस बचते हैं इसमें। यस, 46 का ए बड़े भैया का आंसर आ गया है, बड़े भैया का आंसर एकदम सही है, A is the correct answer, very good. Next करते हैं क्वेश्चन नंबर 47, distinction between section 34 and 149 IPC, इसको अथॉरिटेटिवली एक्सप्लेन किया था सुप्रीम कोर्ट ने कौन से केस के अंदर? Yes, state of Maharashtra versus M H George, Gurudev Singh versus state of Punjab, Ram Kumar versus state of Haryana और Nanak Chand versus state of Punjab. Yes, 47, question number 47, 47 का D, very good. Nanak Chand वाला केस था जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने 34 और एक सौ उनपचास के बीच में डिफरेंस बताया था, राइट। 34 और 149 के बीच में, राइट। 47 का डी। नेक्स्ट करते हैं, the expression unsoundness of mind, इसको डिफाइन कहीं भी नहीं किया है आईपीसी के अंदर, but has been mainly treated as equivalent to insanity. 84 IPC बात करता है लीगल इंसैनिटी की एंड नॉट मेडिकल इंसैनिटी। ये चीज़ सुप्रीम कोर्ट ने अपने कौन से केस के अंदर बताई थी? Yes, question number 48, question number 48, 48 का correct answer B, very good. Jayati का answer is very good, correct. Surendra Mishra versus state of Jharkhand का आपके यहाँ पर ये केस का इसका सही आंसर है, राइट। 48 का इज बी। नेक्स्ट करते हैं 49, in Vasudev versus state of PEPSU, Supreme Court has explained the true scope of the following section of IPC. कौन से इस धारा के, कौन से धारा के तहत सुप्रीम कोर्ट ने एक बेटर तरीके से यहाँ पर एक्सप्लेन किया था? 84, 85, 86, 34। यस, फास्ट कमेंट, जल्दी जल्दी कमेंट्स करें, अपन को आज 70-75 क्वेश्चन सॉल्व करना है। आई नीड योर सपोर्ट और आपको यहाँ पर एंड तक, इस सेशन के एंड तक आपको बने रहना है, ठीक है। सेशन के एंड तक आपको सारे लाइव क्वेश्चंस मेरे साथ प्रैक्टिस करने हैं, ठीक है। यस, 49 का क्वेश्चन नंबर 49, सी, वेरी गुड, बिल्कुल C is the correct answer, section number 86 से related, right. C is the correct answer. Next करते हैं 50, <clears throat> decision in which one of the following cases has been described by the Supreme Court to have attained the status of a landmark for bringing out correct test for application of 300 का 3 of IPC, ठीक है। यस, क्वेश्चन नंबर 50, ये भी काफी लैंडमार्क जजमेंट है, लैंडमार्क जजमेंट है, राइट। अपन जब मर्डर की डेफिनेशन पढ़ते हैं तो वहां पर अपन, अ, सब क्लॉज 3 या स्पेसिफिकली सब सेक्शन 3 में देखते हैं, राइट। तो 50 का answer is B, very good. Bhagyashree Soni का एकदम आंसर सही है, Virsa Singh versus state of Punjab इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट करते हैं question number 51, which of the following cases is considered as locus standi. ये क्वेश्चन एक्चुअली रिपीट हो गया, वही सेक्शन 300 थर्डली का पूछा है, वीरसा सिंह वाला केस है, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं 52, section 303 was struck down as unconstitutional by, कौन से जजमेंट के अंदर 303 को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया गया था? यस, अक्षिता कह रहे हैं good evening. Yes, good evening Akshita. Bachan Singh, Mithu Singh, Brijmohan versus state of Rajasthan और Machhi Singh versus state of Punjab. Yes, कौन सा जजमेंट है? वेरी इजी क्वेश्चन, 52 का बी, वेरी गुड, सेक्शन 303 से रिलेटेड है, Mithu Singh versus state of Punjab. Next करते हैं 53, Sarla Mudgal versus Union of India, ये केस कौन से आईपीसी की कौन से सेक्शन से रिलेटेड है और किस कंसेप्ट से रिलेटेड है? यस, कौन सा सेक्शन है आपको ये भी बताना है। Rape, adultery, kidnapping, bigamy. Yes, fast.
53 का यार क्वेश्चन नंबर भी आप लिखो आगे, क्वेश्चन नंबर 53 का आप आंसर क्या दे रहे हैं? यस, 53 का D, yes very good, bigamy से रिलेटेड है। Yes yes, good evening S ten. चलो नेक्स्ट करते हैं अपन 53, कौन सा सेक्शन नेक्स्ट करते हैं। कंसीडर द फॉलोइंग केसेस। आपको इन क्वेश्चंस, सॉरी ये यहाँ पर केसेस बता रखे हैं और आपको इसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में ऐसे, अ, सीक्वेंस में आपको जमाना है, ठीक है। तो कौन सा केस पहले आया उसको आपको यहाँ पर पहले बताना है। Yes bigamy, yes very good. इसका आंसर क्या होगा, कौन सा केस सबसे पहले आया आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर 54, 54, yes 54 C, very good very good है ना, C is the correct answer. 2413 मतलब ये केस सबसे पहला आया यूसुफ अब्दुल अजीज वाला, फिर उसके बाद में Revathi versus union of India वाला केस आया, फिर Kalyani versus state through inspector of police आया, और ये रिसेंटली अपन ने देखा जहां पर अडल्ट्री को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया गया है by the honourable Supreme Court, right. चलो तो ये एकदम लेटेस्ट केस है, तो 2413 इसका करेक्ट सीक्वेंस रहने वाला है। नेक्स्ट करते हैं 55, in which case honourable Supreme Court has directed to pay minimum compensation, कम से कम 3 लाख का कंपेंसेशन देना पड़ेगा एसिड विक्टिम्स को। यस, ये कौन सा केस था सुप्रीम कोर्ट का? यस, क्वेश्चन नंबर 55, 55 का A, very good, Lakshmi versus, uh, union of India. Next करते हैं, name of the victim of sexual offence shall not be mentioned, ये कौन से केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने बताया था? यस, कि सेक्सुअल ऑफेंसेस के विक्टिम्स का नाम जो है वो अपन पब्लिश नहीं करेंगे, वो आउट नहीं होना चाहिए, राइट। वो कौन सा केस था? Yes yes, good evening Ayushi. Yes, question number 56, A, yes very good, Ramakrishna versus state, right, A is the correct answer. चलो A is the correct answer. Next करते हैं 57, Where directive principles have found statutory expression in do's and don'ts, the court will not sit idle and allow government to become a statutory mockery for protection of the environment. The law will relentlessly enforced and the plea of poor finance will be poor alibi when people in misery cry for justice. ये जो अबव पॉइंट था ये municipal council of Ratlam versus Vardichand का केस था। ये बताना है कि ये स्टेटमेंट कौन से ऑनरेबल जस्टिस ने इस जजमेंट के अंदर कही गई थी। Yes, 57, क्वेश्चन नंबर 57, क्वेश्चन नंबर 57 कौन से ऑनरेबल जस्टिस ने यहाँ पर ये पॉइंट बताया था? यस, 57 डी बता रहे हैं भाग्यश्री, रंगनाथ मिश्रा। नीलम का आंसर बी है और ये एकदम करेक्ट आंसर है, justice V R Krishna Iyer, B यहाँ पर करेक्ट आंसर है। ओके, नेक्स्ट करते हैं, इस क्वेश्चन को आप मार्क कर लें, नोट डाउन कर लें अपने नोटबुक के अंदर। नेक्स्ट करते हैं 58, in the eventuality of grievous hurt becomes culpable homicide not amounting to murder, the injury which is actually found should itself be such that it may put the life of the injured in danger, was decided in the case of. Yes, कौन से केस के अंदर ये चीज डिसाइड हुई थी? यस, क्वेश्चन नंबर 58, 58 कौन से केस के अंदर ये? This is government of Bombay, okay, versus Abdul Wahab. 57, 57 तो कर लिया अक्षिता अपन ने। 58 का B, very good, government of Bombay versus Abdul Wahab, B is the correct answer. Next करते हैं 59, law is a social engineering to remove the existing imbalance and to further the progress, serving the needs of the socialist democratic Bharat under the rule of law. ये ऑब्जर्वेशन जस्टिस के रामास्वामी ने दिया था, कौन से केस के अंदर, आपको ये बताना है। Yes, 59, Delhi transport corporation versus Mazdoor Congress, Indira Sawhney, state of Karnataka versus Appa Balu और Parmanand Kataria versus union of India. Parmanand Katara, Katara है ये, कटारिया नहीं होगा, versus union of India. Yes, 59, question number 59। Yes, no issue Akshita. 59 का A, yes very good, A is the correct answer. ठीक है, चलो नेक्स्ट करते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 60।
The CrPC, which contains some general provisions to cover ordinary situations, came to be regarded as an instrument to combat pollution, right, in 1980s and was utilized in, in one of the following cases. कौन से केसेस के अंदर इसके रिगार्डिंग बात कही गई थी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा? Yes, question number 60, question number 60, yes, D, very good. Neelam का आंसर आ गया है, बड़े भैया का आ गया, D is the correct answer. Municipal council versus Vardi Chand का यहाँ पर ये केस है, राइट। चलो वेरी गुड, नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 61। The right of private defense of body commences as soon as a reasonable apprehension of danger to the body arises and continues as long as such apprehension continues. ये चीज़ कौन से सेक्शन में बता रखी है, पहले तो आप ये बता दें ये चीज़ कौन से सेक्शन में बता रखी है आईपीसी के, ठीक है। और ये ऑब्जर्वेशन सुप्रीम कोर्ट ने किस केस के अंदर किया था? यस 61, यस अक्षिता 60 का आंसर वाज डी। 61, वेरी गुड, बड़े भैया का आंसर एकदम करेक्ट है, Deo Narayan versus state of UP, very good, है ना। चलो बहुत बढ़िया, नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 62। राम स्वरूप नहीं होगा इसका answer, Deo Narayan versus state of UP है, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं, वेरी गुड, सेक्शन 102। चलो, a two जज bench of Supreme Court in Sher Singh versus state of Haryana held that the prosecution can discharge the initial burden to prove the ingredients of section dash of IPC even by preponderance of probabilities. Yes, कौन सा सेक्शन है इससे रिलेटेड, कौन से सेक्शन की यहाँ पर बात की जा रही है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि प्रोसिक्यूशन जो है वो इनिशियल बर्डन जो होता है उसको डिस्चार्ज भी कर सकती है और प्रीपॉन्डरेंस ऑफ प्रोबेबिलिटी जो अपन सिविल के अंदर केस पढ़ते हैं कि सिविल केसेस के अंदर बर्डन ऑफ प्रूफ कैसा होता है, प्रीपॉन्डरेंस ऑफ प्रोबेबिलिटीज का होता है, राइट। तो उसके बेसिस पर यहाँ पर ये चीज़ प्रूव की जा सकती है, वो कौन सा सेक्शन है आपको ये बताना है। यस, क्वेश्चन नंबर 62, 62 सी कह रहे हैं Aishwarya, Neelam is also saying C, okay. यहाँ पर correct answer is D, okay. 304B की यहाँ पर बात हो रही है, D is the correct answer, section 304B, okay, D is the correct answer, mark it. Next करते हैं 63। यहाँ पर भी ये मैच दी फॉलोइंग है और आपको बताना है कि ये पॉइंट कौन से केस से रिलेटेड है, ओके। यस, अटेम्प्ट का केस कौन सा है, मेंस रिया का कौन सा है, इंसैनिटी की कौन सा है, कॉमन इंटेंशन का कौन सा है? यस, कोई बात नहीं नीलम, इसका करेक्ट आंसर डी है। ओके, यस, 63 का क्वेश्चन नंबर 63, 63, यस, इसको आप अच्छे से पढ़ लो फिर इसका आंसर दें। Yes yes, fast fast. 63 का Aishwarya is saying B, very good Aishwarya, B is the correct answer, B is the correct answer, very good. अब बी कैसा है, ए का 4 मतलब अटेम्प्ट का है, Koppolu Venkatrao versus state of Andhra Pradesh, ठीक है, बिल्कुल सही है। फिर बी का 3, मेंस रिया का है case state of Maharashtra versus M H George वाला अपन केस पढ़ते हैं। फिर सी का 2, इंसैनिटी का मतलब दया भाई छगन भाई Thakur versus state of Gujarat, है ना। यहाँ पर इस केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि सेक्शन 84 आईपीसी लीगल इंसैनिटी की बात करता है, मेडिकल इंसैनिटी की बात नहीं करता, राइट। इसके बाद में अपन देखते हैं कॉमन इंटेंशन, डी का first Girija Shankar versus state of UP, so B is the correct answer. Okay, चलो नेक्स्ट करते हैं question number 64, Seema versus Ashwini Kumar, the following issue has been decided by the Supreme Court. Seema versus Ashwini Kumar के केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने इस पॉइंट के अंदर या कौन से प्रिंसिपल के रिगार्डिंग यहाँ पर बात की गई थी? Yes, question number 64, yes, are you enjoying this session? आपको मज़ा आ रहा है सेशन अटेंड करके? Yes, do let me know in the chat box, ताकि मेरे को भी पता चले कि आप लोग सब क्लास के अंदर हो और सारे आंसर्स कर रहे हो, राइट। यस, क्वेश्चन नंबर 64 का आंसर मेंटेनेंस नहीं है बड़े भैया, इसका आंसर है सी, रजिस्ट्रेशन ऑफ मैरिज, ठीक है, C is the correct answer, ठीक है, C is the correct answer, D answer नहीं है। 64 का आंसर है सी। बहुत अच्छा सेशन है, थैंक यू अक्षिता, ठीक है, चलो 65, in which of the following cases the Supreme Court has directed that marriages of all persons belongs to any religion? ये वही वाला केस है, सीमा वर्सेस अश्विनी कुमार वाला, ठीक है। ये आई गेस कुछ केसेस आपके, अ, फैमिली लॉ से रिलेटेड हैं, तो इसको अपन स्किप कर सकते हैं, ठीक है। यस, इसका बता दें आप, in which of the following cases Supreme Court has discussed the constitutional validity of triple talaq. Yes yes, कोई बात नहीं अक्षिता, कल से आप Live आ जाना। कल अपन Live करेंगे यहाँ पर सेम टाइम पर 4 पी एम आपको आना है। अपन करेंगे यहाँ पर मिक्स क्वेश्चंस और सेक्शन बेस्ड क्वेश्चंस करेंगे जो आपके एमपी के लिए काम आएँगे, ठीक है। तो कल आपको 4 बजते ही आना है। और आज रात को भी करण सर की क्लास है 10:30 बजे, राइट। MPCJ का जो करण सर 1000 क्वेश्चंस की आपकी मैराथन करवा रहे हैं उसका सेकंड पार्ट है 10:30 बजे, ठीक है। तो इसको आपको नोट डाउन कर लेना है और आपको आना ही है इस Live क्लास के अंदर, ठीक है, रात को 10:30 बजे, ठीक है। आओगे ना, आओगे ना? चलो बहुत बढ़िया। यस, इसका 69 का A, Shayara Bano versus Union of India is the correct answer, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन। नेक्स्ट करते हैं 70 question, the principles in the case of Jijabai versus Pathan Khan, ये किससे रिलेटेड है, ठीक है। ये एक्चुअली क्वेश्चन फैमिली लॉ का रिलेटेड है, तो उसको अपन स्किप कर सकते हैं, ठीक है। यस, ये करते हैं, the case of Jayadal Poddar versus Bibi Hazra, ये पॉइंट या ये प्रिंसिपल कौन से केस के अंदर बताया गया था? यस, तो आज है ना ये क्वेश्चन हिंदी में के अंदर भी है विनम्रता जी, आज क्वेश्चन हिंदी में भी है, राइट। ये देखो हिंदी में भी आज ट्रांसलेटेड है, तो आप <clears throat> इसको आप देख सकते हैं। यस, अब अपने 4-5 क्वेश्चन ही बचे हैं लास्ट के। यस, 73 का डी, वेरी गुड, 73 का answer is D, perfect. Ostensible owner से रिगार्डिंग बात करता है आपका जयादाल पोदार वाला केस। नेक्स्ट करते हैं 74, ठीक है। अब ये देखो बड़ा सा क्वेश्चन है, इसके अंदर क्या बोल रखा है कि where a person transfers property representing that he has a present interest therein whereas he has only a spes successionis, ठीक है। जो अपन सेक्शन सिक्स ए के अंदर पढ़ते हैं, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट का ये क्वेश्चन है, ठीक है, संपत्ति अंतरण अधिनियम का ये सवाल है आपका। और इसमें बोला है कि the transfer is entitled to the benefit of section 43 if he has taken the transfer on the faith of that representation. तो बेसिकली सिक्स ए और वन फोर्टी थ्री, सॉरी फोर्टी थ्री के बीच का डिफरेंस बताया था कौन से केस के अंदर। यस, 74 का लीगल एक्सप्लोरर का आंसर आ चुका है, very good, C is the correct answer.
जुमा मस्जिद वर्सेस कोडी मनिंदर देविया, ठीक है, C is the correct answer. Okay, next 75, doctrine on the clock on the equity of redemption is a rule of justice, equity और गुड कॉन्शियंस। ये अफर्म किया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कौन से केस के अंदर? Yes, question number 75, question number 75, yes 75 का यहाँ पर बी आंसर रहेगा। ओके, मोरारी लाल वर्सेस देवकरण का आंसर करेक्ट है। Okay, B is the correct answer, very good. 76, once a mortgage always a mortgage, ये प्रिंसिपल सुप्रीम सॉरी ये प्रिंसिपल बेस्ड है equity, justice and good conscience, कौन से केस के अंदर पहली बार बताया गया था? यस 76 का, यस 76 का, 75 का बी। क्वेश्चन नंबर 76, लास्ट के 3-4 क्वेश्चंस बचे हैं, अपन 80 क्वेश्चंस करेंगे, राइट, तो आपको सेशन के एंड तक बने रहना है, ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं है अब। यस 76 बी लीगल एक्सप्लोरर का आंसर आ गया है, बिल्कुल नोक्स वर्सेस राइस का केस है। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है, इसको आपको मार्क कर लेना चाहिए, ठीक है, Noakes versus Rice. Next question number 77, the rule of Daniels versus Davison has been given a statutory shape in the Transfer of Property Act under which of the following titles? Yes, 77. Question number 77. Question number 77 का आंसर। यस, सी डी सब क्या आंसर अलग अलग आ रहे हैं यहाँ पर, कोई बी बता रहा है, कोई ए भी बता दो, कोई आंसर ए भी बता दो। यस यस, ए कौन बता रहा है? Please someone give the answer A. Sweety Singh D, A Aishwarya A बता रहे हैं और ऐश्वर्या का आंसर सही है, ठीक है। Registration as a constructive notice के रिगार्डिंग आपका ये केस बात करता है। ओके, 78 का आंसर जो है, सॉरी 77 का आंसर जो है वो registration as a constructive notice की बात करता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट करते हैं अपन। In which of the following cases the Supreme Court clarified the distinction between expulsion and extradition <clears throat> following the international norms? Yes, 78, Hans Muller versus superintendent presidency jail, Mubarak Ali versus state of Bombay, Dharam Tejas case और Ram Babu Saxena. Yes, question number 78, B, very good, Neelam का आंसर आ गया है, B is the correct answer. Next 79, which of the following statements are not correct? कौन से करेक्ट नहीं है आपको ये बताना है। ये क्वेश्चन एक्चुअली अपने इससे रिलेटेड नहीं है, अपन इसको स्किप कर लेते हैं। ये आज का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 80 आज का लास्ट क्वेश्चन है। Okay, yes, Vidyavati versus state of Rajasthan is a case law relating to, कौन से पॉइंट से रिलेटेड है विद्यावती वाला case? Yes, question number 80, yes, 78 का आंसर वाज बी, 80 का answer, question number 80, yes C, very good, C is the correct answer, vicarious liability of the state. ठीक है, चलो तो ये आज का अपना बेसिकली क्लास थी। I hope you like all the questions. आपने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक दिस सेशन, ठीक है, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर लो, जो जो एमपी की तैयारी कर रहे हैं, दूसरे एग्जाम्स की भी कर रहे हैं, तो वहाँ पर भी ये क्वेश्चंस आपके काम आएँगे। ठीक है, और एक और इम्पॉर्टेंट अपडेट, ये बैच स्टार्ट हो चुका है, इसकी डेमो क्लासेस भी चल रही है। You can call on this number and register yourself for free demo classes. Okay, ठीक है, मैं अभी वहाँ पर आपको सब्जेक्ट्स पढ़ा रहा हूँ, एन आई एक्ट वगैरह चल रहे हैं आपके, तो आप इन सारे क्लासेस को भी चेकआउट कर सकते हैं। आज के क्वेश्चंस आपको कैसे लगे आप वो को भी कमेंट बॉक्स में बता दें। कल अपन बेसिकली यहाँ पर लाइव क्लास करेंगे, ठीक है, इसी टाइम 4 बजते ही आप सभी को आना है। ठीक है, अपनी कॉपी वगैरह साथ में रख लो, चाय वाय, चाय का भी कप बढ़िया साथ में रख लो, और फिर यहाँ पर अपन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। ओके, कल सेक्शन बेस्ड और मिक्स क्वेश्चंस रहेंगे एमपी के लिए, और 12 तारीख को मतलब परसों फ्राइडे को एक Maha Marathon क्लास होगी, एमपी का एक मॉक टेस्ट होगा। ठीक है, 150 क्वेश्चंस आएँगे एमपी के अंदर, 150 क्वेश्चंस मैं आपको सॉल्व कराऊँगा एकदम लेटेस्ट सिलेबस के पैटर्न के ऊपर, राइट। ठीक है, क्लियर समझ आ गया आपको? करण सर की तो क्लास आज रात को 10:30 बजे है, आपको आना ही है, पार्ट 2 को सॉल्व कराएँगे करण सर। ठीक है, 1000 क्वेश्चंस की मैराथन सर क्लास करवा रहे हैं, उसको आपको आज अटेंड करना है। ठीक है, तो अब 3-4 दिन क्वेश्चंस के भरमार आपके ऊपर आने वाली है, और 12 तारीख को मैं आपको मॉक टेस्ट करवाऊंगा एमपी के लेटेस्ट सिलेबस के पैटर्न के ऊपर। 150 क्वेश्चंस करेंगे, उसमें लॉ के भी 120 क्वेश्चंस होंगे, बाकी कंप्यूटर के होंगे, जीके के होंगे, और बाकी एम-, आपके एमपी लोकल लॉज भी होंगे। ठीक है, फुल मॉक 12 जनवरी को होगा, फ्राइडे को। ठीक है, सेम 4 बजे आपको आना है, फुल मॉक करेंगे अपन 150 क्वेश्चंस का, राइट, क्लियर।
Okay, so thank you everyone for attending this session. और इसको आप लाइक कर लो और शेयर भी कर लो अपने फ्रेंड्स के साथ में, ठीक है। चलो बाय बाय, टेक केयर।